क्या लगा था कि तुम लोग बहुत शाने हो हाँ यह हमारा रोजगा में मेडम चल क्रिश्णा को जेल से भार निकाल दिये जाएगा यहां पर जो मोहिनी है वो सच बोल देगे आरेमन क्या करता है आरेमन चाकू रख देता है उसके उपर और बोलता है कि तुम सच बता दो वरना मैं तुमें पुलिस के हवाले कर दूँगा और नहीं तो चाकू पुल सब्सक्रेट करें चोल हो दो तूँगा तुमारे ऊपर और यहां पर वो दर के मारे भी सारा सच बता देती है कि सब बता देती है कि किस चरीके से मोहन से मोहीनी बनी ति और सिधार्त नो कैसे हैं घंख की थी और यहां पर यह भी मताति है कि बही म्यां मेर Another ant तो आपके साथ थी यहां पर कृष्णा तो आरेमन उसको सारा सच बताता है कि भई वो मेरे साथ नहीं थी यहां पर उसको किस तरीके से गुंडों ने पकड़ लिया था वो पैसे चीन लिये थे सारी चीज़े बताती तो यहाँ पर मोहिनी के सामने सब क्लियर हो जाता है कि सिधार्त ने उसको फसाया है लेकिन यहाँ पर अब कृष्णा और आर्यमन के सामने सचा आ गया है और देखते हैं जब यह पता लगया कि मोहन है तो Krishna का क्या reaction होगा क्योंकि उसको तो पहले से भी कभी कभी लगता था ना कि अरे तो मेरा भाई मोहन की तरीकी से सारी चीज़े कर रहा है तो हो सकता है मोहन हो लेकिन मोहन की तो मौत हो गई थी तो अब Krishna का reaction देखना सबसे दादा जरूरी है वही हमने देखा ही था ना यहाँ पर कि अनुरादा को किस सरीके से दौनों ने किड्नाप कर लिया था और अनुरादा को हो सकता है कि मडर भी कर दिया हो लेकिन अभी जिस सरी किसे एपिसोड में दिखाये चारा है ना कि अनुरादा को सिर्फ किड्नाप किया और की बांद के रख दिया है तो मोहीनी वो भी बता देगी कि अनुरादा कहाँ पर है और जब अनुरादा आएगी ना तो अनुरादा और सारी चीजे बताएगी क्लियर कर देगे कि भ phenomenon और मोहिनी बनकर यहां पर आ गई है बदला लेने के लिए अब यहां पर ८ोहिनी को सिधार्त का नाम भी बोल देगी कि सिधार्त ने उसकी help कि थी और सिधाष्ट का नाम जैसे सुनेगा आर्मन तू समझ में नी आएगा फिर फिर बताएगी कि प्रॉपर्टी के लिए उसने इस सारी चीजे की हैं, वो तुमारी प्रॉपर्टी सारी हरपना चाहता था, अपने नाम पर करना चाहता था, यहापर तुम्हें और कृष्णा को अलग भी करना चाहता था, कई बार ऐसा उसने किया भी था, लेकिन वो कभी कामियाब नहीं हो पाया, तो उसने ना मेरा साहरा लिया, तो यहाँ पर आरेमन और फिश्णा के सामने मोहिरी और सिधार्त कर सच आ गया है, तो देखते हैं, अब पुलिस क्या करती है?